एक छोटे शहर से अपने डिन्स फॉलो करने के लिए एक लड़की बड़े शहर में आती हैं वहाँ पर वो लोगों की वज़े से चेंज होने का ट्राइक करती है पर ये चेंज उसके लिए डेंजरस बन जाता है आज की हमारी मुवी ये पॉइजन आईवी का नेक्स्ट पार्ट है जिसका नाम है लिली मैंने पॉइजन आईवी का फर्स पार्ट भी एक्स्प्रेंड किया हुआ है उसकी लिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वैसे दोनों मुवी करनेक्टें नहीं है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो फिर भी आप इस वीडियो को देख सकते हो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हो अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, कमेंट भी कर दीजे, इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है, अब बीना किसी देरी के, मुवी एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है, और हम एक प City में उसे scope नहीं था तो इसी वज़े से अब वो Los Angeles में आ चुकी है अपने painting class में जब वो पहुचती है तो वहाँ का teacher Donald है Donald Lily से गयता है कि तुम two weeks late हो Lily कहती है एक family emergency थी इसी वज़े से वो class join नहीं कर पाई इसके बाद एक class वो start करती है इसी class में हम देख सकते हैं कि हमारा और एंग main character है जिसका नाम है ग्रेडिन class के बाद Lily जब अपनी रहने की जगा ठून रही थी तो ग्रेडिन उसे फिल सी मिलता है एक दूसरे से properly introduced हो जाते हैं जहाँ पर Lily रहने वाली है वहाँ पर और भी students रहते हैं इसमें ग्रेडिन भी है ग्रेडिन फिर Lily को उसके stuff के साथ help करता है उसे सही से घर तक छोड़ देता है घर में आने के बाद वो तानिया और ब्रिजेट से मिली तानिया एक बहुत ही friendly character है ब्रिजेट फर्स टाइम मिलने के बाद ही लिली को उल्टा सुल्टा बोल देती है लिली को ऐसा feel कराती है कि वो यहाँ belong नहीं करती लिली ठक चुकी थे तो आते हुए ही सो जाती है रात में उसे कुछ आवाज आती है तो उसके housemate एक दुसरे के साथ intimate हो रहे थे सुबह होने पर लिली को उसकी मदर का call आता है मदर उसे thanksgiving के लिए घर आने के लिए कहती है लिली के लिए मदर ने उसकी bag में एक gift रखा था लिली जब ये open करती है तो इसमें एक photo album है उसकी मदर कहती है कि तुम मुझे भूल ना जाओ इसलिए मैं तुम्हें कुछ memories देना चाहती थी मदर लिली से कहती है कि तुम यहाँ भी paint कर सकती थी उसे समझ मने आता कि लिली यहाँ क्यों आई है इसके बाद इस रूम में लिली अपना सब सामान रख रहे थी वहाँ उसे एक box मिला इस box में एक लटकी की सब चीजे है उसकी कुछ nude photos उसकी diary और उसके कपड़े वेकरा इसके बाद लिली अपने खिड़के से नोटीस कर दी है कि ग्रेडिन किसी चीज़ पर काम कर रहा है एक चुल में ग्रेडिन एस sculpture है इसके बाद क्लास में हम देख सकते हैं कि सब लोग nude painting बना रहे थे यहाँ पर डोनाल लिली के पास आया उसका हाथ पकड़ कर यह draw कैसे करना है यह उससे सिखा रहा था उससे drawing के बारे में कुछ चीज़े बता रहा था इसी क्लास में हम ग्रेडिन को भी देख सकते हैं डोनाल का लिली का हाथ पकड़ना ग्रेडिन को सही नहीं लगता ग्रेडिन डोनाल से कहता है कि इस painting में कुछ भी unique नहीं है तुम सब कुछ चीज़े copy ही तो करना सिखा रहे हो इसमें artistic कुछ talent निकल करने आता ग्रेडिन लिली का drawing लेता है और पूरे क्लास के सामने उसकी insult क करता है लिली को इससे बहुत ही गुसा आ गया उससे गुसे में वहाँ से चली गए वह जब अपनी रूम में थी तो ग्रेडिन उससे मिलने के लिए उसने कहा कि तुम्हारे बारे में नहीं था यानि को लिली को personally hurt नहीं करना चाता था वह sorry कहे कर वहाँ से चला जाता है लि अभी character थी शायद उसी का सामान है इस डायरे में लिखा हुआ है इस world को मैं मेरी उंगलियों पर नजाना चाती हूँ बीना किसी fear के बीना किसी shame के रहना चाती हूँ जो confidence इस notebook में लिखा हुआ है यह confidence लिली अपने life में जाती है वह अपनी body देखकर wonder करती है कि वह भी desirable बन सकती है इसके बाद लिली के डोर के नीचे से एक note आती है इसमें लिखा हुआ है जब भी में तुम्हारे साथ होता हो तो foolish बन जाता हो तुम्हारे भी न इस दुनिया में fool नहीं है garden में कुछ भी नहीं खिलता मेरा heart सिर्फ तुमें ही जाता है लिली समझ जाती है कि प्रोजेक्ट है यह दिखाने के लिए वो लिली को लेकर आता है लिली भी realize करती है और कहती है कि शायद मैं ज्यादा sensitive हो गई थी मुझे इस तरह से react नहीं करना चाहिए था लिली को ग्रेडिन का प्रोजेक्ट बहुत पसंद आता है ग्रेडिन लिली से पुछता है तुम दो विक्स तक गायब थी क्या हुआ था वे कहती है कि मैं जोटका था कोभी family emergency नहीं थी मुझे नहीं लगा था कि इतने अच्छे college में मेरा admission हो जाएगा जब actual में हो गया तो मैं डर गई थी इसलिए दो विक्स तक आने का मेरा courage नहीं हुआ ग्रेडिन पुछता है कि तुम क्या चाहती हो लेली कहती है मैं चाहती हो कि मैं मेरी आग बन करूँ और जब खोलू तब पूरी तरीकी से change हो जाओ रेडिन कहता है तुम जैसी हो वैसी beautiful हो उसे किस कर लेता है में make out कर रहे थे पर लेली को जड़ा uncomfortable महसूस हुआ तो वहाँ से हो चली गई रात में वो फि आईवी का ड्रेस उसे मिला है यह वो ट्राइ करकर देखती है अगले दिन जब ग्रेडिन फिर से लीली से मिलता है तो पुछता है क्या आज शाम भी तुम फिर से मुझसे मिल सकती हो लीली उसे यह थी कि शायद आ सकती हो इसके बाद लीली अपनी यूनिविरसिटी में विग डोनाल की वाइफ आ गये एक्च्वल में डोनाल को एक छोटी सी बेटी है तो उसका खlaid रखने के लिए लिली को ऐस वेबिसिटर उसने हायर किया है इसके बाद डोनाल की बेटी के साथ लीली को हम खेलता हो देख सकते है यह हाय डैस ही खेल रहे थे डोनाल की बेट इसमें है वो अब पेंट नहीं करते मदर गहती है कि जब वो पेंट करते तो वो पागल बन जाते है डाफना की बात है लीली को अम्यूजिंग लगती है जब डॉनल अपनी वाइफ के साथ घर वापस आ गया तो लीली को कॉलेज तक वो लिवट देता है वो लीली से कहता है अगर तुम अपना आर्ट मुझे दिखाना चाती हो उससे अच्छी तरीके से इंप्रूग करना चाती हो तुम मुझे आकर मिल सकती हो उसके कॉलेज में ही एक जगा है जहापर क्लास के बाद उसे मिलने के लिए गहता है लीली भी इस पर सोचने वाली है घर आने के बाद लीली अब अपने आपको चेंज करने के लिए अलग से कपड़े पहन दिया एक न्यू मेक और करती है इसके बाद वो डोनाल से मिलने के लिए जाती है वो उससे बुछती है यह मेरा नया लोग तुमें कैसा लगा क्या तुम दोनों की बीच में कुछ है उसे लग रहा था क ग्रेडिन और लीली की बीच में कुछ है तो लीली क्लेयर करती है वो कहती है कि मैं सिर्फ उसकी बेबिसीटर हूँ इसमें वरी करने की कोई भी ज़रूत नहीं है इसके बाद यह ड्रिंग वगरा करते है और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है रात में लीली को एक पेंटिंग्स डोनाल को दिखाने के लिए जाती है डोनाल ले देखता है और उसे अच्छा लगता है और हो कहता है कि तुम अभी बहुत ही कौशेस हो एक स्टूडन की तरह एक आर्टिस की तरह यह तुमारी ड्राइंग्स नहीं है लीली कहती है तुम टीज कर रहे हो हमार हाट जर्नी पर जाना पड़ता है इसी जर्नी पर मेरे साथ कुछ चीजे हुए और इसी वज़े से मैंने उसे छोड़ दिया है वो एक्च्छल में पेंटिंग करने से डर रहा है लीली कहती है वे तुम्हें तुमारे फियर्स कॉंकर करने में हेल्प कर सकती हूं अब डोना होने के लिए कह रहा था कहता है कि आर्टिस बनने का ये भी एक पार्ट है लीली भी इसके लिए मान जाती है और उसकी ब्यूटिफुल पेंटिंग निकालता है इसके बाद लीली हमेशा डोनाल के पास जाती रहती थी प्रिडेंट को इनसीक्योर फिल हुआ तो ये बात व तुम वरी मत करो मैं सिर्फ वर्ग में बीजी हूँ हमारे बीच कुछ भी बदला नहीं है एक दिन लीली अपने-पने डॉइंग कर रही थी तिब्य उसके एक फ्रेंड ब्रिजेट वहाए ब्रिजेट वही क्यारक्टर है जो लीली पसंद नहीं करती है ब्रिजेट लिली स लेकर बहुत गुसा हो गए वो फिर आज रात पार्टी में जाने वाली है उसने पूरी तरीके से अपना मेकोर किया वो स्मोक भी कर रही थी तो यह सब तानिया नोटिस करती है गहती है कि तुम अपने साथ कर क्या रही हो पहले तो तुम ऐसे नहीं थी लेली उसकी इंसल्ट करकर उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है लेली फिर पार्टी में वहाँ एक आतमे ने मास्क पहना हुआ था लेली को लगा कि ग्रेडिन ही है उसने फिर उसे किस किया फिर रियलाइस किया कि ग्रेडिन नहीं है उसके बाद ग्रेडिन उसके पास आता है और कहता है तुमार लिली से पुछता है थैंक्स गिविंपर क्या तुम घर जाने वाली हो इनके फ्रेंड सब बहार जाने वाले हैं लिली गहती है कि मैरे कोई भी प्लांस नहीं है लिली क्लास के लिए लेट हो चुकी थी तो जल्दी जल्दी रेडी हो रही थी तभी ग्रेडिन ने आईवी की नोटबुक वहां देखी यह नोटबुक पढ़कर उसे बहुत ही अजीब लगा लिली अब उससे डिस्टन रहने लग चुकी है तो लिली से यहता है हम दोनों को बात करने चाहिए लिली इस बात को टाल देती है गहती है मैं इस बारे में तुमसे अभी बात नहीं कर सकती ह ग्रेडियन को फिर गुसा आ गया और वहां से चला गया नेकसे में हम देखते है डोनाल की वाइफ उसे उसके स्टूडियो में मिलने के लिए आती है डोनाल अफिर से पेंट करने लग गया है तो बहुत ही वरीड है एक्चुल में लास्ट टाइम जब डोनाल ने पेंट कि आई डोनाल ने लिली को ग्रेडियन के साथ देखा था तो कहता है कि तुम कहा थे तुम क्लास में भी नहीं थे और यहां भी लेट आई हो लिली इस पर डिस्कुर्शन नहीं करना जाती थे तो यहां से जा रही थे तो डोनाल उसे रोक लेता है वो उससे कहता है कि कही भी म बैठती है यहाँ पर भी डोनाल रुकता नहीं वो इसके साथ इंटिमेट होने वाला था तब भी डोर उपर एक नौक आए लिली ने रियलाइज किया कि यह गलत है और वहाँ से हो चली गई इसके बाद हम उसे ग्रेडिन के साथ देख सकते हैं यह जो टांजिशन है यह मेरे इनवाइट किया था लिली उसके साथ ग्रेडिन को भी लेकर आई डोनाल को इसके बारे में पता नहीं था तो सप्राइस था जब डोनाल और लिली को अकेले में बात करने के लिए विंडो मिलता है तो डोनाल कहता है कि तुम उसे क्यों लेकर आई लिली कहती है क्योंकि हो म प्रास में थे और हमें एक दूसरे से प्यार हो गया यहाँ में पता जलता है डोनाल्ड हर एक लड़की के साथ यही करता है मुवी के फर्स में हमने देखा था के एक लड़की के साथ intimate होकर उससे उसने ब्रेक अप कर लिया था इस बारे में लिली के साथ इंटिमेट होना चाता है लिली उसे रेजिस्ट करती है कहती है कि अब हम दोनों की बीज में कुछ भी नहीं है पर वो मानता नहीं कुछ आवाज आ रही थे ये सब को सुनाई दी और डोनाल की बेटी उठ गई उसने इन दोनों को देखा उसे शौक लगा भागते भागते घर से बाहर निकल गई डोनाल की वाइफ और ग्रेडिन ये दोनों भी ये चीज देख लेते हैं वाइफ बेटी की पीछे बीचे गई पर बेटी रोर तक पहुच चुकी थे एक गाड़ी से टकरा कर उसका एक्सिडन्ट हो गया बाइफ गॉर्स ग्रेज वो ज़्यादा हर्ट नहीं हुई डोनाल भी एक्सिडन्ट के हाँ पहुचा तो ग्रेडिन उसे जोर से पंच करता है लिली इन सब चीजों से बहुत ही डिस्टब हो चुकी थे गर पर आकर सब चीज़े वो फेक देती है वो आईवी की तरह बनना चाहती थी पर उसने रियलाइस किया है कि ये सब गलत है जैसे वो नैचरली पहले थी वैसे हो रहना चाहती है राद में फिर ग्रेडिन लिली से मिलने के लिए आता है वैता है जो भी तुम कर रही हो क्या तुम्हें इससे कोई भी फरक पड़ता है लिली उससे कुछ कहने वाली थी तबी डोनाड वहाँ पहुँच गया और उसने ग्रेडिन पर हमला कर दिया वो लिली से कहता हम दोनों की बीच में जो भी है मैं ऐसे ही नहीं जाने दे सकता वो लिली को हर्ट करने वाला था तबी ग्रेडिन और उसमें फाइट हो गए ये दोनों एक दुसरे को बहुत मारते है डोनाड लिली को लेकर टेरेस तक आ चुका था ये उसे हर्ट करने वाला था तबी उसका खुद का ये पैर फिसल गया नीचे गेर कर उसकी डेथ हो जाती है इसके बाद कुछ दीन बीच जाते है अब अभी भी देखते हैं कि ग्रेडिन लिली पर नाराज है लिली उसके पास आती है उसे गहती है मेरे टाउन में मैं ज़रा अलग थी लोग मुझे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते थे जब मैं यहाँ आई तबी मैं मुझे किसी ने भी एक्सेप्ट नहीं किया उसने आईवी की नोटबुक पढ़ी और उसके जैसी वो बनना चाती थी जब वो उसकी तरह बन गे तो लोग को उसे एक्सेप्ट करने लगे ग्रेडिन से कहती है कि अब वो मैं नहीं जाती है वो सब गलत था वो जैसी है वो अपने आपको अब एक्सेप्ट कर चुकी है वो कहती है कि आप मैं जा रही हो वो जाते जाते कहती है कि तुम बिलीव करो या ना करो पर मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो क्रेडिन भी उसे समझ लेता है और उसे माफ कर देता है इनके बीच में फिर से उनकी रिलेशन्शिप सही हो चुकी है इसी तरीके से यह मुवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लिकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोट्विशन आई गोंदाबर में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूई के साथ तब तक के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये